Hello guys, welcome to this channel. अब तक हमने लेआउट बनाने के तीन मेथड देख लिए। सबसे पहले हमने देखा था डिस्प्ले प्रॉपर्टी में हम कैसे इनलाइन, इनलाइन ब्लॉक, ब्लॉक और नन वैल्यूज़ का यूज़ करके लेआउट बना सकते हैं। फिर हमने देखा था कैसे हम पोजीशंस का यूज़ करके डिफरेंट डिफरेंट लेआउट बना सकते हैं। उसके बाद हमने देखा था फ्लोट एंड क्लियर। अब तक हम तीन मेथड्स पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ेंगे flexbox. हम देखेंगे flexbox का यूज़ करके कैसे हम कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स लेआउट को सिंपली बना सकते हैं। flexbox बहुत ही कॉमनली यूज वे होता है लेआउट बनाने का, और flexbox का यूज़ करके बहुत कॉम्प्लेक्स लेआउट्स को आप सिंपली बना सकते हैं। अब हम देखते हैं flexbox होता क्या है। तो चलते हैं हमारी एम डी एन की वेबसाइट पर। तो देखिए flexbox होता क्या है। flexbox होता है आपका वन डायमेंशनल लेआउट मेथड। आप flexbox का यूज़ करके लेआउट्स बना सकते हैं वन डायमेंशन में। वन डायमेंशन का मतलब है कि आप अपने आइटम्स को अरेंज कर सकते हैं या तो सिर्फ रो में या सिर्फ कॉलम में। ये होता है आपका वन डायमेंशनल लेआउट मेथड। अब मैं आपको एक इमेज दिखाती हूँ flexbox की। हम नीचे आते हैं यहाँ। तो ये Flex Model होता है हमारा। flexbox में सबसे पहले क्या होता है आपका, ये देखिए, ये जो सबसे बड़ा बॉक्स है, ये पिंक कलर वाला, ये होता है हमारा फ्लेक्स container. सपोज कीजिए हमने एक डिव बनाया जिसकी क्लास हमने फ्लेक्स container रख ली, तो ये जो पिंक बॉक्स है ये हमारा वही बड़ा वाला बॉक्स है जिसकी क्लास हमने फ्लेक्स container रखी है। उसके बाद इसमें हमने ती-, तीन डिव और क्रिएट करे जिनकी क्लास हमने फ्लेक्स आइटम रख दी है। तो हमारा एक डिव है फ्लेक्स container क्लास का, और उसके अंदर हमारे पास तीन डिव और है जिनकी क्लास हमने फ्लेक्स आइटम रखी है। यहाँ आप ये समझ सकते हैं। अब ये देखिए, ये जो हमारा container है, जो हमारी एक्स एक्सिस होती है, जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस होती है, वो होती है हमारी मेन एक्सिस, और जो हमारी वर्टिकल एक्सिस होती है वो होती है हमारी क्रॉस एक्सिस। और ये देखिए, ये जो वर्टिकल एक्सिस है इसे क्रॉस स्टार्ट कह सकते हैं और इसे क्रॉस एंड कह सकते हैं, मतलब वर्टिकल स्टार्ट और वर्टिकल एंड। ये हमारी हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, मेन एक्सिस इसे कहते हैं। तो ये हमारा मेन का स्टार्ट हो गया, ये हो गया हमारा मेन का एंड। ये होता है आपका Flex Model. Flex Model में कुछ नहीं होता, आपका एक पेरेंट container होता है और उसके अंदर जितने भी आइटम्स होते हैं वो आपके चाइल्ड कहलाते हैं। अब हम किसी भी container को पेरेंट फ्लेक्स container कैसे बनाएंगे? जो हमारा कोई भी पेरेंट container होगा आप उसको flexbox में कैसे कन्वर्ट कर लेंगे? आपको कुछ नहीं करना होता, जो आपका पेरेंट container होता है आपको उसकी Display Flex कर देनी होती है। हमें जैसे डिस्प्ले प्रॉपर्टी में हमने इनलाइन, इनलाइन ब्लॉक, ब्लॉक और डिस्प्ले नन पढ़ा था, ऐसी आपकी एक प्रॉपर्टी होती है फ्लेक्स। आपको डिस्प्ले में फ्लेक्स वैल्यू यूज़ करनी है और आपका जो पेरेंट container होता है वो फ्लेक्स container बन जाएगा। और जो आपके आइटम्स होंगे उसके अंदर जितने भी बॉक्सेस होंगे, उसके चाइल्ड जो होंगे, वो सारे आपके फ्लेक्स आइटम बन जाते हैं। एक बार हम वी एस कोड में चलते हैं और ये चीज़ करके देखते हैं कि हम कैसे एक नॉर्मल बॉक्स को flexbox में कन्वर्ट करेंगे। चलते हैं हमारे वी एस कोड में। यहाँ देखिए, यहाँ पे हम आ गए, हमें इस कोड की ज़रूरत नहीं है, हमारे पुराना कोड है। एक काम करती हूँ, मैं इस डिव को हटा देती हूँ, हमें इसकी नीड नहीं है। तो इस डिव को डिलीट करते हैं यहाँ से और एक काम करते हैं, यहाँ CSS की भी ज़रूरत नहीं है हमें, सेलेक्ट ऑल करते हैं और डिलीट। अब हम पूरी एच टी एम एल फिर से लिखेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ सबसे पहले मैं एक डिव लूँगी, डिव की क्लास देनी है container, तो मैं यहाँ लिखूँगी डॉट container. अब इसके अंदर मुझे चाहिए बॉक्सेस और मुझे बहुत सारे डिव चाहिए जिनकी क्लास में बॉक्स रखूँगी, तो मैं इसकी क्लास रख रही हूँ बॉक्स। और ये मुझे कितना चाहिए, मुझे चाहिए ये एट ले लेती हूँ मैं। मुझे एट बॉक्सेस, देखिए यहाँ पे आपको एमेट में दिख रहा है एट बॉक्सेस मिल जाएंगे जिनकी क्लास बॉक्स होगी। ये देखिए ये आपके आ गए बॉक्सेस। अब मैं एक काम करती हूँ, इनमें कुछ नहीं लिखती, सिर्फ इनमें वन टू थ्री लिख देती हूँ, फाइव सिक्स सेवन और ये हो गया हमारा एट। ये हमारे आ गए एट बॉक्सेस। अब एक बार काम करते हैं, इन्हें हम देखते हैं कि हमारे ये बॉक्सेस दिख कैसे रहे, हमारा लेआउट एक्चुअल में दिख कैसा रहा है। यहाँ से रन करते हैं, गो लाइव पर क्लिक करते हैं, कुछ ऐसा दिख रहा है आपका वेब पेज। यहाँ पर आपकी one two three four five six seven eight लिखा गया है। अब एक काम करते हैं, इस container को भी स्टाइल करते हैं और इन बॉक्सेस को भी स्टाइल करते हैं, कुछ CSS लिखते हैं। और यहाँ आते हैं वी एस कोड में और यहाँ पर सबसे पहले एक काम करते हैं, मैं डिफ़ॉल्ट मार्जिन और पैडिंग सबसे पहले वो रिमूव करना चाहती हूँ, तो मैं यहाँ लिख दूँगी मार्जिन ज़ीरो और पैडिंग भी कर दूँगी मैं ज़ीरो। मैं नहीं चाहती जो एलिमेंट्स में डिफ़ॉल्ट मार्जिन और पैडिंग होती है वो हमारी ऐड हो। अब सबसे पहले मैं जो container है उसको बॉर्डर दूंगी और इसको दूंगी मैं बॉर्डर फोर पिक्सल सॉलिड रेड। और इसको एक काम करते हैं, मार्जिन भी दे देते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा स्टाइलिंग ऐड हो जाएगी हमारी। और इसे मैं फाइव पिक्सल की मार्जिन दे देती हूँ टॉप बॉटम लेफ्ट राइट सबसे। और इसे पैडिंग भी दे देती हूँ टेन पिक्सल की टॉप बॉटम लेफ्ट राइट सबसे। और एक काम करते हैं, हम हमारे बॉक्सेस को स्टाइल करते हैं। सबसे पहले जो बॉक्स है मैं इसकी विड्थ सेट कर देती हूँ, मैं इसकी विड्थ कर देती हूँ हंड्रेड नहीं, एक काम करते हैं टू हंड्रेड पिक्सल रखेंगे। और इसकी हाइट भी सेट कर देते हैं टू हंड्रेड पिक्सल, ट्वेंटी पिक्सल रह गया हमारा, हमें टू हंड्रेड पिक्सल करनी थी। और एक काम करते हैं, इसमें पैडिंग दे देते हैं टेन पिक्सल की टॉप बॉटम लेफ्ट और राइट से, और मार्जिन दे देते हैं इन बॉक्सेस में आपस में फोर पिक्सल का। और मैंने इन्हें बॉर्डर नहीं दिया था, ना ही बैकग्राउंड कलर दिया था। और बॉर्डर दे देती हूँ मैं इन्हें two pixel, two pixel solid blue दे देती हूँ। और बैकग्राउंड कलर दे देती हूँ मैं इन्हें ऑरेंज। और ये देखिए ये हमारे आ गए बॉक्सेस सारे के सारे। और इनकी हाइट सही है, मैंने इनकी विड्थ थोड़ी सी ज़्यादा रख ली है, मैं इनकी विड्थ थोड़ी सी कम करना चाहूँगी। और एक काम करती हूँ, मैं इनकी विड्थ वन फिफ्टी कर देती हूँ। और एक काम करती हूँ, विड्थ और हाइट हम दोनों ही वन फिफ्टी करके चलेंगे। हाँ अब ठीक है इनकी हाइट और विड्थ। एक सेकेंड, जो हमारा container था उसका बॉर्डर मुझे कहीं दिख नहीं रहा है, लेट मी चेक। जो हमारा container था, देखिए container में मैंने टी और ए, ये मिस्टेक मेरे से बहुत बार हो जाती है। हाँ अब ठीक है।
और मैंने container की स्पेलिंग ही गलत लिख दी है और मैं मोस्टली ये कर देती हूँ गड़बड़। अब चेक करते हैं। हाँ अब देखिए हमारा container का बॉर्डर भी आ गया। अब ये देखिए, ये सारे बॉक्सेस आपके एट के एट आ गए। अब अगर आपको ये चाहिए कि ये आप इन्हें कन्वर्ट कर दें एक flexbox के अंदर, तो वो कैसे करेंगे? आपको कुछ नहीं करना, सबसे पहले आपको पेरेंट container में आना है। आपका ये जो container है जिसकी क्लास container है, ये डिव, ये पेरेंट हो गया, और इसके अंदर ये जो एट बॉक्सेस हैं ये क्या हो गए, ये हो गए इसके चाइल्ड। तो जो flexbox की प्रॉपर्टी होती है कि जो आपका पेरेंट container होता है, अगर आप उसको flexbox में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, उसकी डिस्प्ले को हमने जैसे इनलाइन, इनलाइन ब्लॉक और ब्लॉक पढ़ा था, ऐसी आपकी उसकी डिस्प्ले को फ्लेक्स कर देना है, बस कुछ नहीं। कि जैसे आप फ्लेक्स करेंगे ये flexbox में कन्वर्ट हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पर, यहाँ देखिए ये flexbox में कन्वर्ट हो गया, और flexbox में कन्वर्ट होते ही ये सारे एक रो में आ गए। ये रो है हमारी, जो हॉरिजॉन्टल एक्सेस होती है आपकी वो रो कहलाती है, और जो वर्टिकल एक्सेस होती है वो आपकी कॉलम कहलाती है। तो ये हमारी रो है और ये हमारी कॉलम है। तो ये मेन एक्सेस हो गई, हॉरिजॉन्टल जो होती है आपकी मेन एक्सेस होती है और वर्टिकल आपकी क्रॉस एक्सेस होती है। ये आपको ये ध्यान रखना है। अब flexbox की एक प्रॉपर्टी होती है, जब भी आप एक flexbox बनाएंगे, container को flexbox में कन्वर्ट करेंगे, तो उसके अंदर जितने भी आइटम्स होते हैं वो चाइल्ड आइटम्स सारे के सारे एक रो में अलाइन हो जाते हैं। तो ये सारे पहले कॉलम में अलाइन थे, अब ये सारे एक रो में अलाइन हो गए। तो जब भी आप किसी container को Display Flex करते हैं तो उसके अंदर जितने भी आइटम्स होते हैं वो एक रो में अलाइन हो जाते हैं। आप बाद में इन्हें चेंज कर सकते हैं कॉलम में, मैं आपको वो भी बताऊंगी, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट उनकी प्रॉपर्टी होती है कि वो एक रो में आते हैं। और एक काम मैं और करती हूँ, ये जो फॉन्ट साइज़ है ना हमारे, इनका वन टू थ्री, इसको मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ करती हूँ मैं, और मैं इसका बॉक्स का फॉन्ट साइज़ कर देती हूँ थर्टी टू पिक्सल कर देती हूँ, और फॉन्ट वेट भी कर दूँगी मैं नाइन हंड्रेड। नाइन प्रेस नहीं हुआ, नाइन अब भी प्रेस नहीं हुआ, नाइन हंड्रेड, अब ठीक है। अब एक काम करते हैं, जो हमारा ये flexbox है इसमें आइटम सारे एक ही रो में अलाइन हो रखे हैं, मैं चाहती हूँ ये कॉलम में अलाइन हो जाए, तो वो कैसे कर सकते हैं हम? यहाँ पे आइए और आपको कुछ नहीं करना, यही container में आपको यहाँ पे flex direction शो लेना है। आप flex direction कॉलम कर देंगे अगर आपको कॉलम में चाहिए, मतलब आपके जितने भी flex items जो हैं अगर वो आपको कॉलम में चाहिए तो आप उन्हें लिख देंगे flex direction कॉलम। ये देखिए अब आपके ये सारे flex items कॉलम में आ गए वापस। बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप किसी container को flexbox में कन्वर्ट करेंगे, किसी container को फ्लेक्स container बनाएंगे, तो वो सारे एक ही रो में आएंगे, लेकिन आप उनकी एक्सेस को चेंज कर सकते हैं यूजिंग flex direction.
और अगर आपको रो करना है तो आप यहाँ से सीधा खुद भी रो कर सकते हैं। मैं यहाँ से अगर खुद रो लिख दूँ, ये तो बाय डिफ़ॉल्ट होता ही है, लेकिन अगर मैं रो करना चाहती हूँ तो मैं यहाँ ऐसे रो लिख सकती हूँ। और ये देखिए आपके आइटम सारे के सारे एक रो में आ गए। आप इन्हें ऐसे भी चेंज कर सकते हैं, आप इन्हें रो रिवर्स और कॉलम भी कर सकते हैं। अगर यहाँ देखिए मैं रो ना लिख के मैं रो रिवर्स लिखूँ तो क्या होगा, ये आपके आइटम्स उल्टे स्टार्ट हो जाएंगे आने। ये देखिए ये यहाँ से स्टार्ट हो गए, ये पहले यहाँ से स्टार्ट हो रहे थे। ये आपकी मेन एक्सेस है ना, हॉरिजॉन्टल एक्सेस, इसमें ये आपका मेन स्टार्ट है और ये जो है ये आपका मेन एंड है। तो ये पहले मेन स्टार्ट से स्टार्ट हो रहे थे, अब ये मेन एंड से स्टार्ट होंगे। पहले ये लेफ्ट से स्टार्ट हो रहे थे, अब ये राइट से स्टार्ट होंगे। तो ये रिवर्स में अलाइन हो जाते हैं। आप ऐसे ही कॉलम में भी कर सकते हैं। मैं इसे रो रिवर्स ना दे के कॉलम रिवर्स देती हूँ, कॉलम रिवर्स। अब ये यहाँ से ऊपर से स्टार्ट हो गए, पहले वन से स्टार्ट हो रहे थे, अब ये एट बॉक्सेस से स्टार्ट हो गए, अब ये कॉलम रिवर्स हो गए। तो जो flex direction होती है वो हमारी फ्लेक्स container की प्रॉपर्टी होती है। जो हमारा फ्लेक्स container होता है, जो पेरेंट container होता है, उसके बाद बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती है। उसके हाँ भी थोड़ी देर बाद हम ये सारी प्रॉपर्टीज़ भी डिस्कस करेंगे जो हमारे flex items के पास होती है। सबसे पहले हमारे जो फ्लेक्स container होता है, पेरेंट container होता है, उसके पास कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती है वो हम डिस्कस कर रहे हैं। तो जो flex direction होती है, ये सारी प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी होती है आपके फ्लेक्स container की, पेरेंट container की। सबसे पहले हम इसको रो करते हैं और मैं इसे कमेंट कर देती हूँ, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट रो ही हो जाएगा। और यहाँ देखिए ये रो में कन्वर्ट हो गया। अब एक काम करते हैं, यहाँ इंस्पेक्ट करते हैं और इंस्पेक्ट पे करने के बाद मैं आपको इसको मोबाइल के हिसाब से दिखाती हूँ। यहाँ पे एक काम करते हैं, इसकी डॉक साइड को मैं साइड में कर लेती हूँ। अब ये देखिए आपके जो बॉक्सेज हैं वो कुछ ऐसे हैं। अगर मैं इसका स्क्रीन साइज़ थोड़ा कम करना चाहूँगी, ये देखिए ये आपका स्क्रीन साइज़ हमने कितना साइज़ दे रखा था 150 पिक्सल, लेकिन ये उसकी विड्थ से कम होते जा रहे हैं, ये कम विड्थ ले रहे हैं। ये देखिए अगर मैं इसकी विड्थ कम कर रही हूँ तो इसकी विड्थ कम हो रही है, ये देखिए, तो ये श्रिंक हो रहे हैं, ये देखिए। और श्रिंक होने के बाद ये देखिए आपका जो साइज़ है, ये इनका साइज़ बिगड़ गया और इनका लेआउट भी बिगड़ गया। इसको कैसे हैंडल कर सकते हैं हम? हम एक काम करते हैं, यहाँ वी एस कोड में चलते हैं और मैं आपको एक प्रॉपर्टी बताती हूँ, flex wrap. ये भी एक पेरेंट प्रॉपर्टी होती है। यहाँ पे आप लिखेंगे flex wrap और flex wrap में आपको लिखना होता है रैप। अब देखिए पहले क्या था, पहले जो आपके ये सारे आइटम्स थे ये टेन के एट के एट बॉक्सेस एक ही लाइन में आ रहे थे। अब क्या है, अब ये नीचे नेक्स्ट लाइन में आ गए। पहले ये नेक्स्ट लाइन में नहीं आ रहे थे, पहले ये एक ही लाइन में आ रहे थे। अगर इन्हें स्पेस नहीं मिल रहा था तो ये श्रिंक हो जा रहे थे, बॉक्सेस छोटे हो जा रहे थे। लेकिन अब देखिए अब हम इसको स्क्रीन को छोटा कर रहे हैं। अगर हमारी विड्थ कम होती जा रही है स्क्रीन की, तो जो नए बॉक्सेस हैं अगर उन्हें जगह नहीं मिल रही तो वो नीचे गिरते जा रहे हैं जब तक उन्हें जगह नहीं मिलेगी। अगर उन्हें स्पेस मिलता रहेगा तो वो उस लाइन में रहेंगे, लेकिन अगर उन्हें स्पेस नहीं मिलेगा, देखिए स्पेस मिलता जा रहा है तो ये नेक्स्ट लाइन में नहीं आ रहे, एक ही लाइन में आते जा रहे हैं। और जैसे ही इनका स्पेस कम हो जाता है, इन्हें लगता है कि हम 150 पिक्सल की विड्थ यहाँ नहीं ले पाएंगे, तो ये नीचे गिरते जा रहे हैं। ये होती है आपकी flex wrap प्रॉपर्टी। इसके अंदर हमने क्या देखी, flex wrap में एक वैल्यू देखी रैप, ऐसे ही आपका नो रैप भी होता है। अगर यहाँ पे आप लिख दें नो रैप तो ये रैप नहीं होंगे। यहाँ देखिए अब, अब ये रैप नहीं होंगे। अब मैं इन्हें छोटा कर रही हूँ, अगर मेरी विड्थ छोटी हो रही है, स्क्रीन की विड्थ कम होगी, मैं स्क्रीन साइज़ कम करूँगी तो ये देखिए ये श्रिंक होते चले जाएंगे और हमारा लेआउट पूरा का पूरा बिगड़ जाएगा। इसीलिए आप नो रैप का यूज़ नहीं करते, मोस्टली रैप का यूज़ कर लिया जाता है। ऐसी एक वैल्यू होती है आपकी रैप रिवर्स। यहाँ पे जैसे आप लिखेंगे रैप, या देखिए आ गई रैप रिवर्स। रैप रिवर्स में क्या होता है, अभी तक जो हमारे बॉक्सेस थे वो कैसे गिर रहे थे, सबसे पहले हमारा बॉक्स गिरा था लास्ट वाला एट्थ बॉक्स गिरा था, अब ये उल्टे गिर रहे हैं। पहले सबसे पहले गिरा फर्स्ट बॉक्स, फिर गिरा सेकंड, फिर गिरा थर्ड, फिर गिरा फोर्थ, फिर फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ। अब अगर देखिए मैं इसका स्क्रीन साइज छोटा करूंगी तो आप उल्टे रैप होते चले जाएंगे, फर्स्ट से एट तक नहीं, एट से फर्स्ट तक रैप होते चले जाएंगे। और अगर आप इन्हें ओपन करेंगे तो देखिए ओपन भी इसी टाइप से होते हैं। तो ये होती है आपकी flex wrap. Flex wrap property का यूज़ करके आप responsive design बना सकते हैं। तो हमने flex direction और flex wrap प्रॉपर्टी देख ली है। अब इन flex wrap और flex direction प्रॉपर्टी को लिखने का एक शॉर्ट हैंड भी होता है, हम इसे कमेंट करते हैं। मैं अगर इन दोनों को एक ही लाइन में लिखना चाहती हूँ, flex direction और flex wrap को, तो मैं फ्लेक्स फ्लो प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकती हूँ। मैं यहाँ लिख सकती हूँ फ्लेक्स फ्लो। फ्लेक्स रो में आपको सबसे पहले बताना होता है कि आपका flex direction क्या होगा। तो मैं यहाँ चाहती हूँ flex direction मेरा हो कॉलम और मेरे रैप होने चाहिए। मैं इन आपको रो रिवर्स करके दिखा देती हूँ। और यहाँ देखिए उल्टा स्टार्ट हो गया आपका रो, और एक बार देखते हैं अभी रैप हो रहे हैं या नहीं। ये देखिए रैप हो रहे हैं। तो आप इसे सिंगल लाइन में आप अपना प्रॉपर्टी को लिख सकते हैं। आप इसे रो रिवर्स लिखिए, कॉलम लिखिए, वॉट एवर यू वांट आप लिख सकते हैं। मैं एक काम करती हूँ, यहाँ पे लिख देती हूँ कमेंट में, पहले क्या आएगा flex direction और उसके बाद आता है आपका flex wrap, flex, flex wrap. तो ये हो गया आपका फ्लेक्स फ्लो। आप इन दोनों प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं justify content. Justify content आपकी प्रॉपर्टी होती है जो आपके आइटम्स को अलाइन करती है। जस्टिफाइड कंटेंट में अगर आपकी flex direction, अगर आप अपना flex direction रो रख रहे हैं तो हॉरिजॉन्टली अलाइन होंगे, लेकिन अगर आपकी flex direction कॉलम होती है तो जो आपके सारे आइटम्स होते हैं flex items, वो अलाइन होंगे आपकी वर्टिकल एक्सिस के थ्रू, क्रॉस एक्सिस के थ्रू। ये ध्यान रखिए, अगर आपका flex direction रो है तो आपके justify content से जो आपके आइटम्स अलाइन होंगे वो हॉरिजॉन्टल मेन एक्सिस के थ्रू अलाइन होंगे। और अगर आपने flex direction कॉलम दे रखी है तो आपकी जो एक्सिस होती है वो वर्टिकल बन जाती है और वर्टिकल एक्सिस के अराउंड आपके आइटम्स अलाइन होते हैं। justify content में भी बहुत सारी वैल्यूज़ होती है, जैसे कि फ्लेक्स स्टार्ट, फ्लेक्स एंड। और यहाँ पे एक काम कर रहे हैं, इसकी भी मुझे ज़रूरत नहीं, इसे मैं कमेंट कर देती हूँ पूरी लाइन को। अब आते हैं यहाँ पर और यहाँ पे मैं लिखती हूँ justify content. अब इसकी सबसे पहले मैंने क्या दे रखा है, मैंने दे रखा है Display Flex. मैंने अपना flex direction अभी सेट नहीं कर रखा है, ये ध्यान रखिए। मैं इसमें सबसे पहले justify content सेंटर लिखूंगी। मैं आपको एक दो बॉक्सेस कम करके दिखा देती हूँ क्योंकि आपको इसे सेंटर से इजीली समझ नहीं आएगा। और मैं यहाँ आती हूँ और अपने ये तीन बॉक्सेस को कमेंट कर देती हूँ। ज़रूरत पड़ेगी तो हम इन्हें अनकमेंट भी कर देंगे। अभी हमने Display Flex दे रखी है और Display Flex देने का मतलब है अगर हमने flex direction कुछ भी सेट नहीं कर रखी है तो वो रो होगी, और justify content हमने सेंटर दे रखा है, बस ये ध्यान रखिए अभी। अब ये देखिए justify content से क्या हुआ, सेंटर से क्या हुआ, पहले हमारे आइटम्स जो थे वो यहाँ से स्टार्ट होते हो रहे थे, मेन एक्सिस में मेन स्टार्ट से, यहाँ कॉर्नर से, लेफ्ट कॉर्नर से स्टार्ट हो रहे थे। अब ये सेंटर में आ गए, ये हॉरिजॉन्टली सेंटर में आ गए। अब सारी वैल्यूज़ बता देती हूँ justify content की। सबसे पहले तो हमने ये देखी, उसके बाद हम एक काम करते हैं, इसी को कॉपी करते हैं और मैं आपको यहाँ से फ्लेक्स स्टार्ट दिखाती हूँ। अगर आप फ्लेक्स स्टार्ट रखेंगे तो क्या होगी वैल्यू आपकी, और इसको मैं कर देती हूँ कमेंट आउट सेंटर को। अब एक काम करते हैं, इसे देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पे फ्लेक्स स्टार्ट से यहाँ से स्टार्ट हो गया। अगर फ्लेक्स स्टार्ट देंगे आप तो ये यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, मेन एक्सिस में स्टार्टिंग से स्टार्ट हो जाएगा। ऐसे ही आपका फ्लेक्स स्टार्ट की तरह फ्लेक्स एंड भी होता है। अगर मैं यहाँ पर फ्लेक्स स्टार्ट की जगह एंड लिखूँ, यहाँ लिखूँगी मैं एंड और फ्लेक्स स्टार्ट को कर देती हूँ कॉमेंट, तो ये आपके राइट साइड से स्टार्ट होने चाहिए। और ये देखिए ये आपके राइट साइड से स्टार्ट हो गए। यहाँ पे आपके पहले फ्लेक्स स्टार्ट में यहाँ से स्टार्ट हो रहे थे, एक ऐसे ही होता है आपका स्पेस अराउंड, और यहाँ आते हैं और फिर से इसे कॉपी करते हैं और मैं इसे यहाँ पे दूंगी स्पेस अराउंड। अब स्पेस अराउंड से क्या होता है ये देखिए, स्पेस अराउंड में क्या होता है, स्पेस अराउंड में जो आपका स्पेस है वो आपके बॉक्स के पहले, बॉक्स के एंड में और बीच में भी आता है। तो ये जो आपके फर्स्ट का बॉक्स है इसकी स्टार्टिंग में भी आ जाएगा, एंड में भी आ जाएगा और इन बॉक्सेस के बिटवीन में भी स्पेस आ जाता है। तो ये होता है आपका स्पेस अराउंड। ऐसी आपका एक होता है स्पेस बिटवीन। स्पेस बिटवीन में क्या होता है, स्पेस जो आ-, आपका आता है वो सिर्फ बॉक्सेस के बीच में स्पेस आता है। ये देखिए यहाँ पे जो स्टार्टिंग का स्पेस था, यहाँ स्पेस स्टार्ट में और एंड में नहीं आता, सिर्फ बॉक्सेस के बीच में आता है। स्पेस अराउंड में बॉक्स स्पेस जो होता है आपका वो स्टार्टिंग में और एंड में भी आता है। स्पेस अराउंड और बिटवीन में ये डिफरेंस है कि स्पेस बिटवीन में सिर्फ बॉक्सेस के बीच में स्पेस आएगा, लेकिन अराउंड में स्टार्टिंग में और एंड में दोनों में स्पेस आता है। ऐसे एक होती है आपकी प्रॉपर्टी स्पेस इवनली, और इसको मैं कॉपी करती हूँ और यहाँ लिखते हैं स्पेस इवनली। और आपको इवनली नाम से ही समझ आ रहा होगा क्या उसमें आपका स्पेस इवनली आता है, चाहे वो आपके बॉक्स के पहले हो चाहे बॉक्स के बाद हो। तो ये प्रॉपर्टी होती है आपकी justify content. Justify content में तो जो justify content है, justify content अभी तक हमने flex direction जब हमने रो रखी है तब देखा है। अब flex direction हम अपनी कॉलम देख लेते हैं। यहाँ पे आते हैं और इसको flex direction हम अपनी कॉलम कर देते हैं और इनको कमेंट करते हैं, एक एक करके देखेंगे, एक एक करके देखते हैं इन्हें इन्हें एक एक करके मैं कमेंट कर दी हूँ और आपको justify content सेंटर से ही दिखाऊँगी। अभी हमने कॉलम कर दिया और इन्हें दिखाने के लिए मुझे आपको तो मैं इसको हाइट दे देती हूँ एक हमारे container को। मैं इसको हज़ार पिक्सल की हाइट दे देती हूँ, तभी आपको सेंटर दिखेगा, वरना आपको सेंटर समझ नहीं आएगा। सोलह सौ पिक्सल कर देती हूँ। फ्लेक्स को स्टार्ट को कमेंट करते हैं और justify content से स्टार्ट करते हैं। अभी justify content जब मैंने सेंटर किया है, यहाँ देखिए मैंने हाइट बढ़ाई है, Display Flex किया है, flex direction कॉलम की है और justify content को सेंटर किया है। अब देखते हैं कि ये क्या वर्टिकली सेंटर हुए या नहीं हुए। हाँ, अब देखिए ये वर्टिकली भी सेंटर हुआ है। यहाँ आपको ऊपर स्पेस दिख गया और ये लास्ट में स्पेस दिख गया, तो ये वर्टिकली सेंटर हुआ है। जब आप flex direction कॉलम रखते हैं तो आपके आइटम्स वर्टिकली अलाइन होते हैं और जब आप flex direction रो रखते हैं तो वो हॉरिजॉन्टली अलाइन हो जाते हैं। अब इसकी justify content की और वैल्यूज़ भी देख लेते हैं। सेंटर को कमेंट करते हैं और अब फ्लेक्स स्टार्ट को देखते हैं। फ्लेक्स स्टार्ट से आप समझ गए होंगे कि आप ये स्टार्टिंग में आ जाएँगे, ऊपर से ही स्टार्ट हो जाएँगे, ये देखिए, और यहाँ नीचे स्पेस आ जाएगा सारा का सारा। तो ये फ्लेक्स स्टार्ट ऐसे स्टार्ट हो गए। अब एक काम करते हैं, इन्हें फ्लेक्स एंड करके देखते हैं। सारी प्रॉपर्टीज़ मैं दिखाऊंगी आपको। फ्लेक्स एंड करते हैं और फ्लेक्स स्टार्ट को करते हैं कमेंट। ये सारे के सारे नीचे आ गए, नीचे अलाइन हो गए आपके आइटम्स फ्लेक्स एंड से। और अब इनमें फ्लेक्स एंड भी देख लिया हमने। अब देखते हैं स्पेस बिटवीन। इसमें बहुत सारी वैल्यूज़ होती हैं, आप एक एक करके सारी वैल्यूज़ देख सकते हैं। और यहाँ देखिए ये स्पेस बिटवीन, इनमें फर्स्ट में और लास्ट में स्पेस नहीं आया आपका, क्योंकि बिटवीन में सिर्फ बॉक्सेस के बीच में स्पेस आता है और ये बॉक्सेस के बीच में सारा स्पेस बन गया। इवनली देखते हैं हम एक बार। और यहाँ देखिए इसमें इवनली में क्या होता है, इसमें इवनली स्पेस बन जाता है, इसमें बॉक्स के बाद और स्टार्टिंग दोनों में आता है। ऐसी आपका एक होता है स्पेस अराउंड, जैसे हमने रो में देखा था। और एक काम करते हैं, इस कमेंट करती हूँ मैं और कंट्रोल then enter और justify content और यहाँ लिख देती हूँ स्पेस अराउंड। स्पेस अराउंड में आपका स्टार्टिंग में स्पेस आना चाहिए, बाद में आना चाहिए, लास्ट में, और आपका बॉक्सेस के बीच में भी आना चाहिए। ये देखिए, तो ये होती है आपकी justify content प्रॉपर्टी। तो एक प्रॉपर्टी और, और होती है अलाइन आइटम। Justify content जैसा आपका मेन एक्सिस के अराउंड काम करता है, चाहे वो मेन एक्सिस आपकी हॉरिजॉन्टली हो चाहे वर्टिकल हो। अगर आप main axis flex direction row रखेंगे तो मेन एक्सिस आपके रो में काम करेगी, और अगर आप flex direction कॉलम रखेंगे तो मेन एक्सिस आपकी वर्टिकल काम करेगी। तो मेन एक्सिस के थ्रू आप अपने आइटम्स को अलाइन करते हैं, ऐसे अलाइन आइटम काम करता है। अलाइन आइटम काम करता है क्रॉस एक्सिस के थ्रू। अगर आपकी क्रॉस एक्सिस है तो उसके अकॉर्डिंग आपके आइटम्स अलाइन कर सकते हैं आप। इसमें भी जैसे सेंटर और फ्लेक्स स्टार्ट, फ्लेक्स एंड, ऐसी सारी वैल्यूज़ होती है। सबसे पहले तो मैं इसका flex direction रो ही रखूँगी और इसकी Display Flex रखते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट आपकी जो डायरेक्शन होती है वो रो ही होती है। अभी इसे कमेंट करती हूँ, मैं एक बार आपको दिखाती हूँ हमारा यूआई लग कैसा रहा है। तो सबसे पहले चलते हैं अलाइन आइटम देते हैं और अलाइन आइटम मैं यहाँ पर दूंगी सेंटर और अब देखते हैं हमारा यूआई में क्या चेंज आया। ये देखिए, अभी मैंने जब इसे अलाइन करा तो क्रॉस एक्सिस क्या होगी, क्रॉस एक्सिस हमारी ऐसे होनी चाहिए ना वर्टिकली, तो ये वर्टिकली सेंटर हो जाने चाहिए। ये देखिए, तो ये वर्टिकली सेंटर हो गए। जब हम मेन एक्सिस देखते हैं तो मेन एक्सिस क्या होती है हमारी हॉरिजॉन्टली ऐसे होती है मेन एक्सिस, और क्रॉस एक्सिस होती है हमारी ऐसे, तो ये ऐसे वर्टिकली अलाइन होने चाहिए ना, वर्टिकली सेंटर में आने चाहिए। तो ये देखिए वर्टिकली ये ऐसे सेंटर में आ गए। ऐसे आप इन्हें फ्लेक्स स्टार्ट और फ्लेक्स एंड भी दे सकते हैं। और मैं इसे कॉपी करती हूँ, इस वाले को करते हैं कमेंट और यहाँ लिख देते हैं फ्लेक्स स्टार्ट। और यहाँ देखिए, यहाँ पे अभी फ्लेक्स स्टार्ट में आ गई, बाय डिफ़ॉल्ट फ्लेक्स स्टार्ट ही होता है, आपको बताइए। अब एक बार फ्लेक्स एंड भी देके देखते हैं और यहाँ पे इसे कॉपी करते हैं और यहाँ लिखते हैं फ्लेक्स एंड। अब ये एंड में आ जानी चाहिए। ये देखिए, ये ऊपर स्पेस बन गया, ये एंड में आ गए, तो ये क्रॉस एक्सिस में एंड में आ जाते हैं। अलाइन आइटम में एक वैल्यू होती है स्ट्रेच, यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर इन इसको भी कमेंट करते हैं और इसको भी कमेंट करते हैं, और इसकी एक वैल्यू होती है align items की स्ट्रेच, स्टार्ट नहीं स्ट्रेच। यहाँ देखिए, यहाँ पर हमारे आइटम स्ट्रेच तो हुए नहीं, flex आइटम स्ट्रेच क्यों नहीं हुए? ये इसलिए स्ट्रेच नहीं हुए क्योंकि हमने ऑलरेडी हमारी हाइट दे रखी है बॉक्सेस को, हाइट और विड्थ यहाँ पर आते हैं और जो हमारी ये विड्थ हाइट है इसको हटा देते हैं, इसे कमेंट कर देते हैं। हमने ऑलरेडी हाइट दे रखी थी इसीलिए हमारे जो आइटम्स थे वो स्ट्रेच नहीं हुए। ये देखिए अब ये स्ट्रेच हो गए हैं, ये पूरी पूरी हाइट ले लेंगे जितनी आपकी container की हाइट होती है। तो अगर आप अलाइन आइटम स्ट्रेच करेंगे तो ये पूरी की पूरी हाइट ले लेते हैं जितनी भी container के पास हाइट होती है। ये होता है स्ट्रेच। अब बाय डिफ़ॉल्ट आपके स्ट्रेच ही होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अगर आपने आपके बॉक्सेस की, आपके जो चाइल्ड आइटम्स है, flex items है, उनकी हाइट अगर आपने मेंशन नहीं करी है तो बाय डिफ़ॉल्ट ये स्ट्रेच ही हो जाते हैं। एक बार मैं इसे आपको align items को कमेंट भी करके दिखा देती हूँ, जिससे आपको पता रहेगा कि हाँ ये बाय डिफ़ॉल्ट भी स्ट्रेच होते हैं। ये देखिए, ये बाय डिफ़ॉल्ट भी स्ट्रेच ही होते हैं। तो हमने सीखा justify content और अलाइन आइटम का यूज़ करके हम अलाइन आइटम्स को अलाइन कर सकते हैं मेन एक्सेस और क्रॉस एक्सेस के कॉरेस्पॉन्डिंग। अगर आपको मेन एक्सेस के कॉरेस्पॉन्डिंग आइटम्स अलाइन करने हैं तो आप justify content का यूज़ करेंगे, और अगर आपको क्रॉस एक्सेस के कॉरेस्पॉन्डिंग आइटम्स अलाइन करने हैं तो आप align item प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे। तो अब एक काम करते हैं, इसको अनकमेंट करते हैं हाइट को। अब हमें हाइट हटाने की ज़रूरत नहीं है। और एक काम करती हूँ, मैं यहाँ पर आपको एक प्रॉपर्टी और दिखाऊंगी align content. मैं यहाँ पर सिर्फ रैप कर रखूँगी और इसका फ्लेक्स स्टार्ट रखूँगी। अलाइन आइटम में फ्लेक्स स्टार्ट रखूँगी और justify content में भी मैं फ्लेक्स स्टार्ट रखूँगी। अब मैं सिर्फ एक काम कर रही हूँ कि मैंने Display Flex करी है, अभी मेरी flex direction रो ही है, justify content भी और अलाइन आइटम भी मैंने फ्लेक्स स्टार्ट करा है। मैं आपको एक align content प्रॉपर्टी बताना चाह रही हूँ उसके लिए। यहाँ देखिए ये हमारा कुछ ऐसे आ गया। अब मैं एक बार इंस्पेक्ट करती हूँ और इसको स्क्रीन साइज़ को इसको कम करके दिखाती हूँ आपको। यहाँ देखिए, यहाँ पे जब मैं स्क्रीन साइज़ कम कर रही हूँ तो देखिए आपका जो फिफ्थ बॉक्स है वो नीचे आ रहा है। ध्यान से देखिए, देखिए ये यहाँ मिडल में आ गया। अगर मैं इसे और कम करूँगी साइज़ को, ये देखिए तो ये बॉक्सेस नीचे गिरते जा रहे हैं। ये देखिए अब मैं इससे ज़्यादा कम कर रही हूँ तो ये देखिए ऐसे आपकी लाइन स्पेस बनती जा रही है। ये देखिए यहाँ दो, फिर स्पेस, फिर दो आइटम्स और फिर स्पेस आ गया। अगर हमारे पास ये छः बॉक्सेस होते हैं तो मैं आपको दिखाती हूँ। और एक काम करते हैं, इसे अनकमेंट कर लेते हैं। बाकी एक काम करती हूँ मैं, हम तीनों बॉक्सेस को अनकमेंट नहीं करते, मैं सिक्स बॉक्सेस रखना चाह रही हूँ बस। यहाँ पे आपके दो स्पे बॉक्सेस यहाँ गए, दो यहाँ गए, तो दो दो बॉक्सेस के बाद आपका आ गया स्पेस। अब यहाँ पे यूज़ करेंगे हम एक align content प्रॉपर्टी का। यहाँ आते हैं और align content प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे। align content भी आपकी फ्लेक्स पेरेंट, फ्लेक्स container की प्रॉपर्टी होती है। अलाइन आइटम नहीं, align content. आप अलाइन आइटम और align content को कंफ्यूज मत कीजिएगा, align content करना है आपको, align content सेंटर करेंगे। अब देखते हैं, अब देखिए अब align content करने से क्या हुआ, ये देखिए, ये देखिए, ये सारे के सारे आपके बॉक्सेस सेंटर में आ गए, ये यहाँ से सेंटर में आ गए। एक बार इसकी स्क्रीन साइज को थोड़ा बड़ा करते हैं, ये देखिए ये आ गए हैं क्रॉस एक्सिस के सेंटर में। तो जब भी आप flex wrap करते हैं और आपके जो आप बॉक्सेस होते हैं उनमें जो स्पेस बन जाता है, अगर आपको स्पेस को हैंडल करना है तो आप उस स्पेस को हैंडल करने के लिए align content प्रॉपर्टी का यूज़ करते हैं। अगर आप align content कर रही हैं तो यहाँ पे जो स्पेस है वो स्टार्टिंग में और एंड में आ जाता है और या आपके सेंटर में आ जाते हैं। तो ये यूज़ होता है आपका align content का। align content आप तभी यूज़ करते हैं जो आपके आपने flex wrap कर रखा होता है और आपके जो सारे आइटम्स हैं इनमें जो बीच में स्पेस आ रहा है, बिटवीन का स्पेस जो होता है, अगर आपको हैंडल करना होता है तो आप यूज़ करते हैं align content प्रॉपर्टी का। इसमें भी बहुत सारी वैल्यूज़ होती है, जैसे हमने justify content और अलाइन आइटम में देखी थी। इसे कॉपी करते हैं और इसे करते हैं कमेंट। और यहाँ पे मैं यूज़ करती हूँ, देखिए यहाँ पे भी होते हैं फ्लेक्स स्टार्ट फ्लेक्स एंड, मैं यहाँ पे स्पेस अराउंड का यूज़ करती हूँ। और अब देखते हैं अब कितना स्पेस आया होगा और कहाँ स्पेस आया होगा। ये देखिए अब स्पेस अराउंड करने से यहाँ पे स्टार्टिंग में और बाद में स्पेस, देखिए ये बन गया स्पेस। अराउंड में आपका स्टार्टिंग में स्पेस आता है, बाद में स्पेस आता है, मैंने आपको बताया था, और आपको बिटवीन में भी स्पेस आ जाता है, इसीलिए ये आपका यहाँ स्पेस बन गया। अगर आपको बीच में स्पेस नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे यूज़ कर लेंगे सेंटर का। ऐसी आपकी वैल्यू होती है स्पेस बिटवीन भी, वो भी देखते हैं हम। और इसको करते हैं कमेंट, और यहाँ स्पेस अराउंड की जगह लिखती हूँ मैं स्पेस बिटवीन। ये देखिए अब आपका बिटवीन स्पेस आ गया, ये सारे बॉक्सेस ऊपर चले गए और सारा स्पेस बीच में बन गया, और ये यहाँ पे आ गए बाकी बॉक्सेस लास्ट में, तो ये बीच का स्पेस मेंटेन हो गया। स्पेस बिटवीन को कमेंट करते हैं और स्पेस इवनली, जैसे हमने justify content में पढ़ी थी। ये देखिए स्पेस इवनली में आपका स्टार्टिंग में, बाद बिटवीन बॉक्सेस के बिटवीन बॉक्सेस के बीच में, स्टार्टिंग में और एंड में स्पेस बन गया। तो ये होता है आपका स्पेस इवनली। आप यहाँ पे space evenly, space around, space between, centre अपने अकॉर्डिंगली यूज़ कर सकते हैं। जब भी आपको लाइन्स में स्पेस हैंडल करना है तो ध्यान रखिएगा ये आप यूज़ करेंगे align content का। align content और align items में से आप कंफ्यूज मत होइएगा। align items तब यूज़ होता है जब आपको आपके flex items अलाइन करने होते हैं क्रॉस एक्सिस के कॉरेस्पॉन्डिंग। यहाँ पे देखिए अगर मैं यहाँ पर, या मैं इसे कमेंट करके सेंटर दिखाती हूँ आपको, सेंटर करते हैं स्पेस align content, और अगर मैं flex wrap यूज़ ना करूँ तो क्या होगा, और flex wrap यूज़ नहीं करा मैंने तो देखिए तो ये इनमें स्पेस नहीं बना। flex wrap अलाइन आइटम तभी यूज़ करते हैं जब आपका flex wrap होता है। अगर आप flex wrap नहीं करेंगे तो आप align content का यूज़ करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। यहाँ मैंने flex wrap किया और हमने सेंटर कर रखा है तो ये स्पेस नहीं बनेगा। अगर मैं सेंटर हटा दूंगी तो स्पेस आपका वापस बन जाएगा। यहाँ आते हैं और हम इसको align content को सेंटर को कमेंट कर देते हैं। ये यहाँ स्पेस बन गया, ये देखिए। और मैं इसे और थोड़ा सा छोटा करूँ, ये देखिए फाइव और सिक्स बॉक्सेस आ गए आपके। यहाँ पे देखिए इनमें स्पेस बन गया। तो ये यूज़ होता है आपकी align content प्रॉपर्टी का। तो हमने ये प्रॉपर्टीज़ देखी है। सबसे पहले हमने देखा है एक container को हम फ्लेक्स container कैसे बनाते हैं, उसकी डिस्प्ले को हमें करना होता है फ्लेक्स। फिर हम उसकी जो आइटम्स होते हैं flex items जो होते हैं हमारे पेरेंट container के अंदर, जो हमारे चाइल्ड आइटम्स होते हैं, उनकी डायरेक्शन को हम कैसे हैंडल कर सकते हैं flex direction का यूज़ करके। इसमें हम रो, कॉलम, रो रिवर्स और कॉलम रिवर्स प्रॉपर्टीज़ का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आती है flex wrap. अगर हमें रैप करना है तो हम रैप भी कर सकते हैं, हम रैप रिवर्स भी कर सकते हैं, नो रैप भी कर सकते हैं। उसके बाद आती है फ्लेक्स फ्लो। फ्लेक्स फ्लो होती है short hand property flex direction और flex wrap को एक साथ लिखने के लिए। उसके बाद हमने पढ़ी justify content और अलाइन आइटम। justify content अगर आपको आइटम्स अलाइन करने हैं तो आप justify content और अलाइन आइटम का यूज़ करते हैं। अगर आपको आपके आइटम्स अलाइन करने हैं हॉरिजॉन्टल एक्सिस मतलब मेन एक्सिस, अगर आपको मेन एक्सिस के कॉरेस्पॉन्डिंग आइटम्स अलाइन करने हैं तो आप justify content का यूज़ करते हैं। और अगर आपको क्रॉस एक्सिस के कॉरेस्पॉन्डिंग आइटम्स अलाइन करने हैं तो आप यूज़ करते हैं align items प्रॉपर्टी का। और अगर आप flex wrap का यूज़ कर रहे हैं तो आप align content का यूज़ करके आप उस स्पेस को जो आपका स्पेस बन जाता है उन लाइंस को हैंडल कर सकते हैं align content प्रॉपर्टी का यूज़ करके। ये सारी फ्लेक्स container की प्रॉपर्टीज़ होती है, ये ध्यान रखिएगा। अब मैं आपको एक चीज़ और बता देती हूँ, जब भी आपको आइटम्स को अलाइन करना है वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली दोनों, तो आप एक साथ यूज़ कर सकते हैं अलाइन आइटम और justify content प्रॉपर्टी दोनों का। यहाँ से एक काम करती हूँ, मैं flex wrap को करती हूँ कॉमेंट, और justify content flex स्टार्ट और align items में भी फ्लेक्स स्टार्ट को कमेंट करके सिर्फ अलाइन आइटम और जो हमारा justify content है इन दोनों को सेंटर रखना चाहती हूँ। मैंने कुछ नहीं करा, मैंने Display Flex करी, justify content सेंटर करा और अलाइन आइटम सेंटर करा। अगर ये दोनों सेंटर हैं तो मेरे आइटम्स जो होने चाहिए flex items, वो दोनों वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली सेंटर में आने चाहिए। देखते हैं क्या ये सेंटर में आए। ये देखिए ये सेंटर में आ गई, वर्टिकली भी और हॉरिजॉन्टली भी सेंटर में आ चुके हैं। तो अगर आपको कुछ भी वर्टिकली और सेंटर, हॉरिजॉन्टली सेंटर में लाना होता है तो आप यूज़ करते हैं flexbox का, उसमें सिर्फ justify content और अलाइन आइटम सेंटर कीजिए, आपके सारे के सारे आइटम सेंटर में आ जाएंगे। ये सबसे ईजीएस्ट वे होता है किसी भी आइटम्स को सेंटर करने का। आप पूछते हैं ना डिव के अंदर डिव है उसको आप सेंटर कैसे करेंगे, तो आप ऐसे कर सकते हैं उसे सेंटर। अब हम प्रॉपर्टीज़ देखते हैं flex items की। ये सारी प्रॉपर्टीज़ हमने फ्लेक्स container की पढ़ी थी। अब हम सारी प्रॉपर्टीज़ देखेंगे जो हमारे container की नहीं, हमारे flex items की होंगी। सबसे पहले flex items की प्रॉपर्टीज़ में कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ आती है, और उससे भी पहले काम करती हूँ मैं, जो हमारी क्लास है इनको यहाँ पे आईडी भी देना चाहती हूँ। तो मैं एक काम करती हूँ, यहाँ पे यूज़ करूँगी मल्टी कर्सर का और यहाँ पे इन्हें एक आईडी दूंगी, क्योंकि मुझे इन्हें अब आईडी से सेलेक्ट करना पड़ेगा। ID equals to box, box और वन दे देती हूँ। और एक काम करती हूँ, यहाँ पे एक एक करके इनके आईडी चेंज कर लेती हूँ। वैसे इनका शॉर्ट हैंड भी होता है, जब अगर आपको स्टार्टिंग में बॉक्स बनाते हुए आईडी देनी होती है तो आप शॉर्ट हैंड से भी दे सकते हैं। मैंने इन्हें अभी आईडी दे दी है, तो इनकी आईडी हो गई बॉक्स वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। अब यहाँ सबसे पहले हम प्रॉपर्टी देखेंगे ऑर्डर। ऑर्डर प्रॉपर्टी क्या डिसाइड करती है? ऑर्डर प्रॉपर्टी देखती है कि आपके flex items किस ऑर्डर में अपीयर होंगे। अभी तो आपके flex items कैसे अपीयर हो रहे हैं ये देखिए। यहाँ पे सबसे पहले तो एक काम करती हूँ, इन्हें justify content और अलाइन आइटम हटा देती हूँ। अब मैं इन्हें स्टार्टिंग में ही रखती हूँ और यहाँ से आते हैं, ये भी हटा देते हैं। अब देखिए आपके जो आइटम्स है वो स्टार्टिंग में ऐसे अपीयर हो रहे हैं। सबसे पहले one two three four five six ऐसे अपीयर हो रहे हैं। मैं चाहती हूँ जो हमारा फर्स्ट है, फर्स्ट नंबर का बॉक्स है, वो फर्स्ट नंबर पे ना आए। बॉक्स वन है, उसकी आईडी है ना बॉक्स वन। मैं इसका ऑर्डर नेट से कर देती हूँ टू। टू ऑर्डर करने से क्या होगा, ये देखिए जैसे ही मैंने इसका ऑर्डर टू दिया और ऑर्डर टू देते ही देखिए ये हमारा जो फर्स्ट वाला बॉक्स है इसका मैंने ऑर्डर टू दिया, वैसे ही वह ये लास्ट में आ गया। तो जिसका ज़्यादा ऑर्डर होगा वो लास्ट में चला जाता है, बिल्कुल ये ध्यान रखिएगा। बाय डिफ़ॉल्ट सबका ऑर्डर ज़ीरो होता है। अगर मैं जो हमारा सेकंड बॉक्स है सेकंड क्यों मैं इसका थर्ड बॉक्स लेती हूँ या फोर्थ बॉक्स ले लेती हूँ और फोर्थ बॉक्स का मैं ऑर्डर दे देती हूँ इससे भी ज़्यादा, मैं इसका ऑर्डर दे देती हूँ फाइव। अब फोर्थ बॉक्स का ऑर्डर सबसे ज़्यादा हो गया तो मेरे हिसाब से तो फोर्थ बॉक्स को लास्ट में आना चाहिए। देखिए फोर्थ बॉक्स सबसे लास्ट में आ गया, उसके बाद किसका ऑर्डर हाईएस्ट है, फर्स्ट वाले का, तो ये उसके बाद फर्स्ट आ गया और बाकी सबके ऑर्डर सेम ही है, ज़ीरो है, तो ये अपनी पोजीशन पे ही रहे, इनकी पोजीशन चेंज नहीं हुई। अब अगर मैं इन्हें पर्टिकुलर ऑर्डर में लगाना चाहती हूँ, किसी पर्टिकुलर सीक्वेंस में लगाना चाहती हूँ हमारे जो flex items हैं उनको, तब हम वहाँ यूज़ करते हैं ऑर्डर प्रॉपर्टी का, ये ध्यान रखिएगा। अगर मुझे आइटम्स लास्ट में लाने हैं तो मैं ऑर्डर ज़्यादा से ज़्यादा दे दूँगी और अगर मुझे स्टार्टिंग में लाने हैं तो मैं ऑर्डर कम से कम दे दूँगी। लेट से मैं कौन सा ऑर्डर देती हूँ, मैं अपने सिक्स बॉक्स को सिक्स्थ बॉक्स को ऑर्डर नंबर दे देती हूँ नेगेटिव, तो इसका ऑर्डर सबसे कम हो जाएगा। तो अगर इसका ऑर्डर सबसे कम हो जाएगा, लेट से मैं इसका माइनस टेन कर देती हूँ, तो ये सबसे कम वाला स्टार्टिंग में आ जाता है, तो हमारा सिक्स्थ बॉक्स सबसे स्टार्टिंग में आ जाना चाहिए। ये देखिए सिक्स बॉक्स स्टार्टिंग में गया। तो आप ऑर्डर कैसे देते हैं, अगर जितना कम ऑर्डर होगा वो बॉक्स लेफ्ट से स्टार्ट हो जाएगा और जितना ज़्यादा ऑर्डर होगा वो हमारा राइट से स्टार्ट हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद आती है आपकी दो प्रॉपर्टीज़, flex grow और flex shrink. सबसे पहले हम देखते हैं flex grow और flex shrink. एक काम करते हैं, यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको इंस्पेक्ट करके दिखाती हूँ। जब मैं इंस्पेक्ट करती हूँ और मैं आपको एक बार स्क्रीन साइज़ को रिड्यूस करके दिखाऊंगी। अभी तो देखिए हमारी स्क्रीन साइज़ इतनी है, जब हमारी स्क्रीन साइज़ इतनी है तो देखिए जब मैं इन्हें स्क्रीन साइज़ को कम कर रही हूँ, जब हमारी विड्थ कम हो रही है स्क्रीन की, तो देखिए जो आपके आइटम्स है जब ये श्रिंक हो रहे हैं और ग्रो हो रहे हैं, श्रिंक होना इनका साइज़ विड्थ कम होना, और जब इनकी विड्थ ग्रो होना है मतलब इनकी विड्थ वापस बढ़ते जाना। तो जब ये श्रिंक हो रहे हैं मतलब इनका स्पेस कम हो रहा है और ग्रो हो रहे हैं, तो ये एक ही स्पीड से हो रहे हैं सारे के सारे छः बॉक्सेस। देखिए छः बॉक्सेस की श्रिंक होने की स्पीड भी सेम है और छः बॉक्सेस की ग्रो होने की स्पीड भी सेम है। flex shrink से हम डिसाइड कर सकते हैं कि हम इनकी स्पीड को कैसे चेंज कर सकते हैं श्रिंक होने की, और flex grow से डिसाइड कर सकते हैं कि ये किस स्पीड से ग्रो करेंगे। लेट से मैं काम करती हूँ, मैं सबसे पहले आपको दिखाती हूँ flex shrink. यहाँ पर आते हैं और जो हमारा बॉक्स फोर है, मैं चाहती हूँ हमारे सारे जो ये आइटम्स होते हैं ये सारे सेम स्पीड से श्रिंक होते हैं, तो मैं चाहती हूँ जो हमारा फोर्थ आइटम है इस ये दुगनी तेज़ी से श्रिंक हो, तो मैं इसकी श्रिंक वैल्यू को चेंज कर दूंगी। मैं यहाँ पे इसकी flex shrink को चेंज कर दूंगी और मैं इसकी flex shrink ये रही, मैं इसकी flex shrink थ्री कर दूंगी। flex shrink थ्री देने का मतलब ये है कि जो आपके आइटम्स थे अभी तक तो वो सेम स्पीड से श्रिंक हो रहे थे, लेकिन जो आपका बॉक्स फोर होगा वो थ्री टाइम्स ज़्यादा श्रिंक होगा आपके बाकी flex आइटम से, मतलब ये तीन गुना ज़्यादा तेज़ी से श्रिंक होगा। यहाँ पर एक काम करते हैं, देखते हैं।
अभी देखिए, अभी तो ये सेम है। अब जो हमारा बॉक्स फोर होगा उसको देखिएगा, देखिए वो तीन गुना ज़्यादा तेज़ी से स्पीड से श्रिंक हो रहा है। देखिए थ्री टाइम स्पीड है इसकी श्रिंक होने की। अभी तो यहाँ तक तो सेम है, अब देखिए ये कितनी तेज़ी से श्रिंक हो रहा है। ये देखिए अभी सबकी विड्थ तो सेम है, लेकिन इसकी देखिए कितनी कम हो गई क्योंकि ये बहुत तेज़ी से श्रिंक हो गया है। तो आप flex shrink से डिसाइड कर सकते हैं कि किसी भी आइटम की श्रिंक कितनी तेज़ी से होनी चाहिए। flex shrink की डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होती है? डिफ़ॉल्ट वैल्यू आपकी flex shrink की आप कमेंट में बताएंगे मुझे कि flex shrink की डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होती है। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप flex shrink की डिफ़ॉल्ट वैल्यू ज़रूर से कमेंट में लिखेंगे। अब देखते हैं हम flex grow. यहाँ चलते हैं वी एस कोड में, और सबसे पहले मैं एक काम करती हूँ, जो हमारे बॉक्सेस हैं इनमें से चार ही बॉक्सेस रख लेती हूँ, चलो पांच रख लेती हूँ, सिक्स बॉक्स को करती हूँ मैं कमेंट। और एक काम करती हूँ मैं, जो हमारे सारे बॉक्सेस हैं मुझे उनकी सबकी flex grow करनी है वन। मैं यहाँ करूँगी बॉक्स वन, वन नहीं मेरा two comma box three comma hashtag box four, four नहीं फाइव। इन तीनों का मैं flex grow सेम रखना चाह रही हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पर एक साथ ही लिखा है इन्हें, और मैं इनका flex grow कर दूँगी वन। और जो हमारा ये फोर्थ फर्स्ट बॉक्स है flex grow इसका कर दूंगी मैं थोड़ा सा ज़्यादा सिक्स। और जो हमारा सिक्स बॉक्स है इसको तो हमने अब कमेंट कर देते हैं क्योंकि इसको हमने हटा दिया, हमने सिर्फ पांच बॉक्स रखे हैं। अब देखिए जो हमारा सारे बॉक्सेस हैं उनकी flex grow वन ही है, फोर्थ की भी flex grow को वन ही कर देती हूँ मैं, फ्लेक्स ही लिख देती हूँ बार बार गड़बड़ी से, और flex grow इसकी भी वन कर देती हूँ। तो हमारे सारे बॉक्सेस की flex grow वन है, सिर्फ हमारा जो फर्स्ट बॉक्स है उसकी flex grow मैंने सिक्स टाइम्स रखी है। तो अब देखिए, अब देखिए ये जो हमारे पांच बॉक्सेस हैं इनमें से सबसे ज़्यादा स्पेस कौन सा ले रहा है, फर्स्ट, क्योंकि हमने इसे इसकी flex grow को वन रखा है। मैं एक बार इंस्पेक्ट करती हूँ और मैं आपको ग्रो भी करके दिखाऊंगी। अभी ये देखिए, अब मैंने इसको सेम यहाँ पे श्रिंक कर रखा है। अब मैं इनका साइज़ बढ़ाऊँ तो देखिए जो आपका फाइव है वो तेज़ी से ग्रो होगा, देखिए वो तेज़ी से ग्रो होगा बाकी flex items के कंपेयर में। तो ये होता है आपके flex grow का यूज़ कि ये तेज़ी से ग्रो होता है, और अगर flex shrink करते हैं आप तो ये तेज़ी से श्रिंक होता चला जाता है आपके आइटम्स का साइज़। तो आप flex grow और flex shrink का यूज़ कर सकते हैं आइटम्स को ग्रो करने के लिए और flex items को श्रिंक करने के लिए। इसके बाद आते हैं आपके flex basis. Flex basis आप सेट कर सकते हैं flex items के लिए। सपोज कीजिए जो मेरा फोर्थ बॉक्स है मैं इसकी flex basis सेट करना चाहती हूँ, मैं यहाँ पे इसकी flex basis को करना चाहती हूँ लेट से सिक्स हंड्रेड पिक्सल। तो उससे क्या होगा, यहाँ देखिए जो मेरा बॉक्स फोर्थ है उसकी विड्थ देखिए इनिशियली सिक्स हंड्रेड पिक्सल सेट हो गई है। तो आप अपनी विड्थ बॉक्स की या इनिशियल लेंथ कह सकते हैं, इनिशियल विड्थ इनिशियल डायमेंशन आप सेट कर सकते हैं flex basis का यूज़ करिए। जैसे हम अपनी विड्थ और हाइट सेट करते हैं ना, ऐसे ही आप flex basis का यूज़ करिए। इनिशियल विड्थ इनिशियल लेंथ सेट कर सकते हैं आपके फ्लेक्स आइटम की। इसके बाद आती है आपकी फ्लेक्स। फ्लेक्स एक शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी होती है। लेट्स से मैं यहाँ पर लिखती हूँ फ्लेक्स और फ्लेक्स शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी होती है, तो आपको यहाँ पर सबसे पहले लिखना होता है flex grow. आप कितना चाहते हैं कि किस स्पीड से ग्रो हो। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा था थ्री, तो मैं यहाँ थ्री लिख देती हूँ। और sorry flex grow, flex grow मैंने यहाँ दिया था वन। उसके बाद देना होता है मुझे flex shrink. अब मैंने श्रिंक दिया था इसे थ्री, तो मैं यहाँ थ्री लिख दूंगी। और उसके बाद मुझे लिखना होता है flex basis, तो मैं यहाँ flex basis लिख सकती हूँ। तो मुझे ये तीन लाइन में नहीं लिखना पड़ेगा, मैं शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी का यूज़ करके यही सेम कोड एक ही लाइन में लिख सकती हूँ। यहाँ एक बार इसे देख लेते हैं, देखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि ये मैंने सेम कोड है जो पहले से रिपीट करा है। तो आप फ्लेक्स शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी का यूज़ करके flex grow, flex shrink और flex basis को सेम लाइन में लिख सकते हैं, आपको तीन लाइन ऑफ कोड नहीं लिखना पड़ेगा। इसके बाद आती है आपकी एक बहुत important property align self. Align self से आप आइटम्स को, पर्टिकुलर सेलेक्टेड आइटम को किसी भी अलाइन कर सकते हैं क्रॉस एक्सिस के थ्रू। आपको क्रॉस एक्सिस के थ्रू, वर्टिकल एक्सिस के थ्रू ही अलाइन करना होता है, इसीलिए आप align self का यूज़ करते हैं। लेट्स से मैं बॉक्स फोर को यहाँ align self का प्रॉपर्टी का यूज़ करके इसे अलाइन करना चाहती हूँ। लेट्स से मैं इसे सेंटर में अलाइन करना चाहती हूँ और एक बार देखते हैं कि ये हमारा अलाइन हुआ या नहीं हुआ। ये देखिए, ये वर्टिकल एक्सिस में सेंटर में जाकर अलाइन हो गया। आप एक पर्टिकुलर अगर, अ, फ्लेक्स आइटम को अलाइन करना चाहते हैं तो आप ऐसे अलाइन कर सकते हैं। इसमें भी बहुत सारी वैल्यूज़ होती हैं, जैसे हमने यहाँ सेंटर यूज़ करा है, यहाँ पे देखिए ये सारी वैल्यूज़ होती हैं। आप फ्लेक्स स्टार्ट, फ्लेक्स एंड कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ फ्लेक्स एंड में यूज़ करके बता देती हूँ आपको। और यहाँ देखते हैं, और ये देखिए अब जो हमारा फ्लेक्स फोर्थ आइटम था वो हमारा लास्ट में चला गया, वो फ्लेक्स एंड में चला गया है। तो आप इनमें बहुत सारी वैल्यूज़ होती है जिनका आप यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें सेंटर का यूज़ कर सकते हैं, आप इसमें फ्लेक्स स्टार्ट का यूज़ कर सकते हैं, आप इसमें फ्लेक्स एंड का यूज़ कर सकते हैं। अब बहुत सारी वैल्यूज़ हैं जिनको बाद में एक्सप्लोर कर लीजिएगा। तो ये होती है आपकी align self property. Align self property का यूज़ करके आप पर्टिकुलर फ्लेक्स आइटम को अलाइन कर सकते हैं कॉरस्पॉन्डिंग क्रॉस एक्सिस के थ्रू। क्रॉस एक्सिस मतलब आपकी वर्टिकल एक्सिस। और अगर आपको इसे वर्टिकल एक्सिस के थ्रू अलाइन नहीं करना तो आपको इसको flex direction को कॉलम करना पड़ेगा। अगर मैं इसे flex direction रो थी, अब मैं इसे कॉलम कर दूंगी तो ये हमारी एक्स एक्सिस के थ्रू अलाइन हो जाती है। ये देखिए ये हमारे बॉक्स है ऐसे अलाइन हो गए क्योंकि अब हमारी डायरेक्शन कॉलम है और ये फ्लेक्स एंड में जाना था इसीलिए ये ऐसे चला गया। और एक बार मैं इसे आपको दोबारा से सेंटर भी करके दिखा देती हूँ। यहाँ आते हैं नीचे और हमने यहाँ पे इसे फ्लेक्स एंड दिया है ना, मैं इसे सेंटर देना चाहती हूँ तो ये अब सेंटर में आ गया है। फ्लेक्स स्टार्ट होता तो यहाँ आ जाता, सेंटर में यहाँ आ गया और ये एंड में यहाँ आ जाता क्योंकि ये मेन एक्सेस के थ्रू हो रहा है। अब मेन एक्सेस कौन सी है हमारी ये, और अगर ये वर्टिकल एक्सेस के थ्रू होता तो यहाँ पे ये फ्लेक्स स्टार्ट हो जाता इसके लिए, ये इसका मीडियम हो जाता और ये लास्ट में इसका फ्लेक्स एंड हो जाता। तो ऐसे आप align self प्रॉपर्टी का यूज़ करके पर्टिकुलर सेलेक्टेड flex आइटम को अलाइन कर सकते हैं क्रॉस एक्सेस और मेन एक्सेस के थ्रू, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट क्रॉस एक्सेस के थ्रू होता है। अगर आपको मेन एक्सेस के थ्रू करना है तो आपको flex direction को कॉलम करना पड़ेगा। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं आपकी flex items की। हमने फ्लेक्स आइटम में कौन कौन सी प्रॉपर्टी देखी है? हमने देखा ऑर्डर होता है, एक होती है flex shrink, एक होती है flex grow, एक होती है flex basis, और फ्लेक्स होती है आपकी flex grow, flex shrink और flex basis का शॉर्ट एंड। और उसके बाद हमने देखी align self. ऐसी आपकी फ्लेक्स container की प्रॉपर्टीज़ होती है। सबसे पहले फ्लेक्स container, container में हमने सबसे पहले प्रॉपर्टी देखा था कि हम Display Flex कैसे कर सकते हैं। अगर हम किसी भी container को flexbox बनाना चाहते हैं तो हम उसके Display Flex कर देंगे। फिर हमने उसमें प्रॉपर्टी देखी थी flex direction, फिर हमने उसमें देखा था flex wrap, रैप में नो रैप, रैप और रैप रिवर्स यूज़ कर सकते हैं हम। फिर हमने देखा था शॉर्ट हैंड, flex direction और flex wrap का शॉर्ट हैंड फ्लेक्स फ्लो। उसके बाद हमने देखा था justify content, justify content में हमने centre, flex start, flex end, space between, space around, evenly, ये सब देखा था। फिर हमने देखा था अलाइन आइटम, align item का यूज़ करके हम अलाइन कर सकते हैं आइटम को क्रॉस एक्सिस के कॉरेस्पॉन्डिंग, और हम justify content का यूज़ करके अलाइन कर सकते हैं आइटम को मेन एक्सिस के कॉरेस्पॉन्डिंग। और align content का यूज़ तब हम करते हैं जब हम flex wrap का यूज़ करते हैं, और flex wrap का यूज़ करने में जो हमारा, जब भी हम रैप करते हैं जो स्पेस बन जाता है हमारे बॉक्सेस के बीच में, उस स्पेस को हैंडल करने के लिए हम align content का यूज़ करते हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ होती है हमारे flexbox के अंदर। आप flexbox का यूज़ करके बहुत कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स लेआउट को बहुत सिंपली डिज़ाइन कर सकते हैं। एक डिव को सेंटर में लाना बहुत मुश्किल होता है अगर आप फ्लोट का यूज़ करें, क्लियर का यूज़ करें या आप पोजीशन का यूज़ करके जब भी आप एक बॉक्स को सेंटर में लाना चाहते हैं हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली, तो वो थोड़ा टिपिकल हो जाता है। ऐसा नहीं कि आप नहीं कर सकते, आप हर लेआउट से कर सकते हैं, फ्लोट एंड क्लियर से या पोजीशन से आप डिस्प्ले प्रॉपर्टी का यूज़ करके काम कर सकते हैं। लेकिन flexbox का यूज़ करके ये काम बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है, इसीलिए flexbox इतना ज़्यादा यूज़ किया जाता है। flexbox को इसीलिए फ्लेक्सिबल बॉक्स कहा जाता है क्योंकि ये एक्चुअल में बहुत फ्लेक्सिबल है, इससे बहुत ईजी होता है आपके लेआउट्स को डिज़ाइन करना। मैंने flexbox में सब कुछ कवर कर लिया। अगर आपको लगता है कोई आपका डाउट रह गया हो तो एक बार आप एक इस वीडियो को फिर से देखिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो let me know in the comments. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर कर देना इस वीडियो को, and also do subscribe to this channel. Thank you for watching this video.